तो फ्रेंड्स, जब आंचल ने उठाए शहनाज गिल पर सवाल शो से बाहर निकलकर, तो बलराज को आया बहुत ही ज़्यादा गुस्सा और कुछ इस तरह दिया उन्होंने उनके सवालों का जवाब। बलराज ने आंचल का को दिया मुंह तोड़ जवाब और उनके सवाल उन पर ही भारी पड़ गए, आंचल पे ही भारी पड़ गए। क्या कहा, चलिए आगे देखते हैं, बताती हूँ मैं आपको। जैसा कि आप जानते हैं, MujhseShaadiKaroge शो में शहनाज गिल ने अपनी डिग्निटी को वेल मेंटेन करके रखा। कहीं पर भी ऐसा नहीं लगा कि वो अपनी डिग्निटी नहीं मेंटेन कर रही हैं, बल्कि लोग MujhseShaadiKaroge में देखकर शहनाज को दीवाने हो गए। शहनाज का वो रूप देखना लोगों को काफ़ी ज़्यादा अच्छा लगा और वो उनकी जेन्युइन पर्सनालिटी थी कि वो यूं ही किसी लड़के के साथ फ्लर्ट नहीं कर सकती और ना ही दिल लगा सकती हैं। वहीं आंचल ने इस पर कहा कि वो सिर्फ कॉन्ट्रैक्ट के लिए शो में आई थी और सिर्फ कॉन्ट्रैक्ट साइन करके आई थी। इस बात पर जब मीडिया ने किए बलराज सयाल से सवाल, तो बलराज हुए काफ़ी ज़्यादा नाराज़ और उन्होंने कहा, क्या पारस कॉन्ट्रैक्ट साइन करके नहीं आए थे? क्या पारस शादी करने आए थे? उनकी तो बाहर एक गर्लफ्रेंड भी थी, उनके नाम का हैशटैग भी था। क्या आंचल शादी करने आई थी? क्या तीन दिन में उन्हें प्यार हो गया था जो वो टसवे बहा रही थी पारस के लिए? इस तरह से बहुत सारी बातें कही और उन्होंने आगे कहा कि किसी पे कीचड़ उछालने से पहले अपने आप को देख लेना चाहिए। इस तरह की कमेंट उन्होंने आंचल के बारे में की। आगे उन्होंने कहा कि आंचल को कोई हक नहीं बनता कि वो शहनाज पर कीचड़ उछाले और अपनी बातों को कंटिन्यू रखते हुए काफ़ी ज़्यादा नाराज़ होते हुए बलराज ने ये भी कह दिया कि शहनाज तो इतनी अच्छी पर्सन है और इतनी अच्छी लड़की है कि उसने करियर से ऊपर अपने प्यार और अपने दिल को रखा है, अपने दिल की सुनी है। उसकी जगह अगर शायद कोई और लड़की होती तो अपने करियर से ऊपर इन चीज़ों को नहीं रखती। और ये हमें भी लगता है कि बिल्कुल सही है कि शहनाज ने अपने करियर से ऊपर अपने प्यार और अपने दिल को और अपनी फीलिंग्स को रखा है, तो ये बहुत बड़ी बात है। लेकिन रोडीज़ विनर आंचल ने बहुत ही ज़्यादा भद्दे कमेंट किए और बहुत ही ज़्यादा गलत बातें की शहनाज के लिए कि वो कॉन्ट्रैक्ट के लिए यहाँ आई थी, तो सभी यहाँ कॉन्ट्रैक्ट के लिए आए थे। ये बात बलराज सयाल ने भी की और उनका साथ अंकिता ने भी दिया कि शहनाज जैसी प्योर हार्टेड लड़की उन्होंने नहीं देखी और अंकिता ने भी काफ़ी अच्छी बातें शहनाज के बारे में कही और आंचल को दिखाया शीशा कि आप अपने आप को देख लीजिए, आप तो खुद कॉन्ट्रैक्ट के लिए शो में आए थे और जल्द से जल्द बाहर निकलना चाहते थे। तो ये थी मेरी आज की खबर आप लोगों के लिए। I hope आपको यूज़फुल लगी होगी। अगर यूज़फुल लगी हो तो मेरे चैनल को कर लीजिए सब्सक्राइब आगे भी ऐसी न्यूज़ को देखने के लिए। वीडियो को कर दीजिए लाइक और कमेंट करके बताइए इस बारे में आपको क्या लगता है। Till then.